से है कि उधर पूरा खोखला है, है ना, खोखला के जैसा। तो यहाँ से जो खून निकला सो वहाँ। आखिर क्या हुआ जो इस नाखून में इस तरह से खून लगे हुए हैं, तो आप सबको ब्लॉग पे पता चल जाएगा। तो आप लोग ब्लॉग को पूरा ज़रूर देखिएगा प्लीज़, क्योंकि आज Charu की मम्मी का काफ़ी दर्दनाक रात थी, तो आप सबको देखना ज़रूरी है। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता आप लोग अच्छे होंगे। Charu Beti vlogs पे आप सभी का स्वागत है। अभी मॉर्निंग का साढ़े छः बज रहा है और बादल मेहरबान है और बारिश भी आज अपना फुहारे वाली बारिश इस तरह से दिखा रहे हैं प्रकृति की, तो काफ़ी अच्छी बात है। पानी आना कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आज कर्मा का दिन है तो पानी ना आता तो ही अच्छा होता। मम्मी भी शायद लगता है कि पानी ही लाने गए थे टांकी से, तो पानी नहीं था वहाँ पर, है ना। तो सारी बातें आप सबको बताएंगे, ब्लॉग को पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि Charu की मम्मी का आज स्पेशल रात और दर्दनाक रात था, इसीलिए मैं आप सभी को बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, पूरे कहानी बताऊँगा। और वो छाता जो दिख रहा है ना, Charu गई आज बड़ी बच्ची की तरह बाथरूम पे, तो सॉरी, सारे बातें आप सभी के साथ शेयर करता हूँ, तो बता दिया। और रिमझिम रिमझिम बारिश लगातार हो ही रही थी। तब अब अपना काम Charu की मम्मी करेगी, झाड़ू वगैरह लगाएगी मॉर्निंग के टाइम में। ऐसा अभी तो सारे कुछ सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन जो बातें हुई हम लोग के साथ में बारह बजे रात को, वो बात को जानना काफ़ी ज़रूरी है। और लगातार बारिश हो रही थी।
तेंदुआ
जिला
जिला हुटाप
जिला लातेहार,
जिला लातेहार, लादी झारखंड,
राज्य राजधानी
राजधानी
रांची,
रांची,
पोस्ट
टाप
जोर से बोलो हुटाप।
टाप।
तुम्हारा नाम? नाम बताओ अपना नाम।
मोटो
मच्छर नहीं चाबेगा अभी, नाम बताओ। अच्छा, तुम्हारा मम्मी क्या नाम है?
थुनामुनी।
जोर से बोलो।
थुनामुनी।
कुमारी कौन लगाएगा?
हम।
हाँ, और तुम्हारा पापा क्या नाम है?
मंगल थी।
देवमंगल सिंह।
देवमंगल सिंह।
हाँ, और तुम्हारा दादाजी क्या नाम है? आजा का?
आजा के पट्टी दिया।
नहीं नहीं, आजा का, आजा का।
आजा के।
हाँ,
आजा के, आजा के झारखंड।
<laughs> सोनू सिंह।
सोनू सिंह।
हाँ। और अभी जब मैं वॉइस ओवर कर भी रहा हूँ ना, अभी भी लगातार बारिश हो रही है। तो अभी तो टाइम कितना हो रहा है अभी देखते हैं। अभी लगभग आठ बज के छः मिनट हो रहा है। अभी हम लोग को ये जो बैलेंस का आप सभी की स्क्रीन पे दिख रहा है ना फ़ोटो, तो हम लोग जा रहे हैं, बिजली बिल माफ़ हुआ है, ऐसा आप सब न्यूज़ पे देखे होंगे या किन्हीं व्यक्ति से पता चला होगा। तो हम जा रहे हैं अपना ये बरसाती लेके और एक भाई के साथ में। तो ये जो हमारी भतीजी है वो देखी ना, तो ब्लॉग बना रहे हैं बोल के हंस रही थी। तो हमने बोले हाँ बना रहे हैं। तो हमने ये बरसाती को ले लेते हैं और पहन भी लेते हैं। और ये खपरा वाला घर जो है ना, जिसका बाइक के साथ में अक्सर हम कारोबार करते हैं, आना जाना कहीं भी, तो उसी के साथ में जाएंगे। तो वो भी जाएगा, बिजली ऑफिस जाना है, इसलिए हम लोग इस तरह से लगा लिए। बरसाती लगातार बारिश हो रही थी, थोड़ा सा छोड़ा तो हमने लगा लिए, सोचे कि चलिए चलते हैं, क्योंकि अगर नहीं जाएंगे तो कंफर्म पता नहीं चलेगा। फिर हम लोग निकल जाते हैं ये रास्ते से। जब भी पहुंच चुके हैं स्कूल के जगह में, सारे लोग बोल रहे हैं कि ब्लॉग बनाइए बनाइए, आपका ही मस्ती है। तो मैं बोला ब्लॉग बनाने में मस्ती तो है बाबू, लेकिन कितना टेंशन होती है, कितना कष्ट करना पड़ता है, इसे मैं ही समझता हूँ। कोई बात नहीं, वो सब बातें कि छोड़िए। और हम लोग पहुँच जाते हैं एक गुमटी के पास, जहाँ पे कुछ समोसे बालूशाही वगैरह बना हुआ रहता है। तो मॉर्निंग का आठ बज रहा था ना, इसके वजह से हमने खाना वाना नहीं खाते हैं, वो सब कुछ भी नहीं खाते हैं। और अभी हम पहुंच चुके हैं बिरसा चौक, जहाँ पे एक गुरी टांड नाम करके एक जगह है, वहाँ पे है। और इस पर काफ़ी बड़ा रोड है, हाईवे रोड के जैसा, और ट्रेन वगैरह का भी पाई था। तब हम लोग पहुँच जाते हैं चंदवा। फाइनली अपना चंदवा टाउन के पास पहुँच गए। तो भाई जी बोल रहे हैं कि टाउन तरफ दिखाओ चारों तरफ। इस जगह तीन मोड़ है, एक डाल्टनगंज का रोड, एक चतरा का, एक रांची का। तभी हम लोग रांची वाला रोड तरफ से होते जा रहे हैं, बिजली ऑफिस हम लोग का उधर ही है। तो हम लोग बिजली ऑफिस पहुंच चुके हैं। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भीड़ भड़ाका पहले से ही लगा हुआ था, लेकिन अभी सारे लोग रूम के अंदर थे, तो बोल रहे थे कि लाइन लगाना ज़रूरी है। तो हम लोग बोले चलिए यहाँ पे थोड़ा शूट कर लेते हैं, कहाँ आए जाएँ पता तो चले। फिर वहाँ पे जैसे हम लोग चेक किए तो मेरा जो भी बिजली बिल का नंबर था, कंज्यूम नंबर, वो दिए, चेक किए तो बोल रहा है आपका जीरो हो चुका है, लेकिन आना मंडे को और टोकन ले जाना ऐसा बोल के। तो हमने बोले चलिए फिर पेट्रोल टंकी आ जाते हैं, पेट्रोल यहाँ पे भरवाते हैं साठ सत्तर रुपया का, उससे ज़्यादा का भरवाएंगे नहीं, क्योंकि डेली आना जाना इतना ही नहीं भरवाते हैं, ज़्यादा एक बार नहीं, नहीं भरवाते हैं। अब हम लोग यहाँ से निकल जाते हैं पेट्रोल भरवा के। अब हम लोग को जाना है एक किराना दुकान, जहाँ पे हम लोग को कुछ खरीदारी करना है। कर्मा का दिन भी आज है और मार्केट हमने कल नहीं करने गए थे, वो इसलिए नहीं गए ना क्योंकि मुझे ज़्यादा भीड़ भाड़ वाला एरिया पसंद नहीं है, वो इसलिए मुझे माथा जल्दी धर लेता है भीड़ भाड़ वाला एरिया में जाने के बाद में। तो इस भाई को बोले कि चलो जहाँ पे जाते हैं वहीं पर।
अभी हम दुकान पे पहुंच चुके हैं, जो भी मुझे ज़रूरी सामान खरीदना है ना वो खरीद लेंगे, उसके बाद निकलेंगे यहाँ से। तो हमारे सामान यहाँ पे रखा हुआ है और बाकी बात जितना एक्स्ट्रा सामान अभी खरीदना है भाई जी दे रहे हैं दुकानदार साहब, खरीद लेते हैं। और जो भी मुझे बोला गया है घर से वो सारा सामान लेके जाएंगे ना। तो त्यौहार के लिए कुछ स्पेशल चावल ले ले रहे हैं, ऐसे तो राशन चावल खाते ही पर डे, घर का चावल होता ही कहाँ ज़्यादा है। लेते हैं उसके बाद में आप सभी को बताएंगे क्या क्या खरीदे सो।
अब हमारा सारा सामान खरीदारी हो चुका है, एक बोरी ये सारा सामान। इनके घर में दुकान है तो कुछ सामान यहाँ पे है, कुरकुरे वगैरह, और हमने दो केजी आलू भी ले लिए हैं। और सारा सामान जो भी लेना था मुझे लेके घर पहुंच चुका हूं मैं। अब बरसाती कपड़ा इस तरह से पहना ही हूँ, काफ़ी ज़्यादा ही है, लहंगा के जैसा बड़ा।
तो अब मैं घर इंटर करूँगा और सामान को रख देता हूँ। देख रहा हूँ घर पे आके तो Charu की मम्मी या Charu कहीं नज़र नहीं आ रही थी। तो सारा सामान हमने रख देते हैं, आलू वगैरह यहाँ पे है और जो भी है ब्लॉग बनेगा तो पता चलेगा। Charu मम्मी को सामान दिखाए तो Charu की मम्मी को लगा कि हाँ सारे कुछ हमारे लिए है, बस एक दो चीज़ नहीं है जो कि वो कल आ जाएगा अगर संभव हुआ तो, बारिश ना हुआ तो। अभी हम खाना खाने बैठ जाते हैं। हमारे घर में खाना जल्दी ही बन गया, लगभग हम लोग एक डेढ़ घंटा के बाद में बन आ गए। मतलब खाना तो बन ही जाता है हम लोग घर में। तो आज खाने में क्या क्या बना है अभी दिखाएंगे आप सभी को। आए जब वहाँ से ना तो हम लेते आए थे कुछ कुछ सामान जो कि अभी यूज कर लिए, पापड़ और ये चिप्स जो काफ़ी अच्छा लगता है दाल भात के साथ में खाने के लिए। तो Charu मम्मी को बोले जैसे ही कि आग अगर होगा तो एक दो तल दीजिए, और Charu भी काफ़ी पसंद करती है और भैया का जो बेटा है ना छोटा वो भी पसंद करता है। तो हम बोले कि तल दीजिए थोड़ा सा, हम भी खाएंगे, सारे परिवार भी खाएंगे थोड़े थोड़े, और ऐसे भी दाल भात है तो काफ़ी अच्छा लगेगा खाने में। तो आप सबको पता ही है मेरा दाल और ये सब भुजिया वगैरह रहता है, दाल रहता है खास करके तो काफ़ी ज़्यादा फेवरेट है और बहुत ही अच्छा लगता है मुझे खाने में। तो आप सब इस सारे बातें को ध्यान से सुनिएगा क्योंकि अब टाइम पहुंच चुका है। अभी टाइम है बारह बज के तेईस मिनट हुआ था और अचानक से हम लोग आज नौ बजे रात को ही सोए थे। अचानक से मतलब नहीं सो गए थे, तो अचानक से बारह बजे रात जब हुआ ना, बारह बज के तेईस मिनट, तो Charu की मम्मी उठी और फिर से सोई। चारों तरफ हम लोग का जाल को लगा के मच्छरदानी को। अचानक से यहाँ पे क्या काटा, अब यहाँ पे ये हो गया ना कहानी एक कुछ अंधविश्वासी हो गया, कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या था क्या काटा कैसे, काफ़ी ज़्यादा ब्लड निकला। लेकिन देखिए हम लोग चेक करने लगे कि पता नहीं स्नेक वगैरह है या कुछ भी है, जो भी है, इतना ज़्यादा तो खून निकल रहा था तो हम लोग को डर सी हो गई ना, इतना रात हो चुका है। अभी तो हमने दो बज के उनचास मिनट में ये आप सभी को दिखा रहे हैं, लेकिन हम बारह बज के तेईस मिनट से जो जगह सो जगह पूरे रात जगह रह गए। हमारा बैटरी भी ख़त्म हो रहा था, लाइन भी कल नहीं था, और क्या काटा ना काटा ये सोच सोच के पूरे रात परेशान थे। Charu मम्मी को बोले कि आप शांत दिमाग से मतलब जगह भी रहिए, सो जाइए जैसा मर्जी आपका। तो वो तो सोने में माहिर है तो सो ही गए, रात का आप क्या ही कर सकते हैं। लेकिन हमको संतुष्टि नहीं हो रहा था। ये जाल का ये छेदा पूरा बांध दिए, यह जगह छेदा था और एक यहाँ था, बस इसी जगह एक दो गोला गोला टाइप से छेदा था, और इसी जगह Charu की मम्मी का दायां पैर आ जाता है सोने टाइम। तो यहाँ तक जब वहाँ से यहाँ इस टाइप का छेदा है, तो ये तो मेरा भीत साइड का है, तो यहाँ पे हमने इसे करके इसको दबा देते हैं तो दब जाता है। लेकिन पूरे रात उसको बैठ के वेट किए, और जिस साइड हम लोग का सारे सामान जो रहता है ना, ये कपड़ा वगैरह और कुछ सामान, तो चूहा वगैरह तो इधर आ रहा था, उछल कूद कर रहा था। तो मुझे लगा अपना माइंड में मैंने कंफर्म हुआ कि अगर यहाँ पे कोई चीज़ होता वैसा चीज़, सांप वगैरह होता, स्नेक वगैरह होता, तो चूहा उधर बिल्कुल नहीं जाता। फिर मैं क्या करूं, चार बजने बजने तक मैं पूरा Charu की मम्मी का पैर देखता रहा और अपना उंगली से कोथ लगाता रहा ताकि वहाँ पे उनसे सोई हुई फिर भी पूछते पूछते रहता। अभी तो पचपन हो रहा है, दो पचपन, आप सभी को उनचास में दिखाया था। टाइम मैं देख रहा हूँ कितना टाइम होगा, मॉर्निंग तक मुझे जागना है जागना है, अगर होगा वो शायद तो दिखेगा, ऐसा लग रहा था। लेकिन पता ही नहीं चला क्या है नहीं है, कुछ भी पता ही नहीं चल रहा था। पूरा मैंने देखने की कोशिश किया कहीं भी। अभी तीन बज के देखिए बीस मिनट हो चुका है, पूरे रात जग गए हम। बारह बज के तेईस मिनट से जो जगना स्टार्ट किए सो जगते जगते मॉर्निंग कर दिए थे, लेकिन पता नहीं वो कुछ पता नहीं चला। लेकिन मैं Charu की मम्मी का पैर को चेक करता रहा, सोचा कि अगर कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो और इतना रात को भी कहाँ ले जाऊँ हॉस्पिटल वगैरह कहीं भी, इस टाइप से हुआ हमारे साथ।
और दोस्तों बिजली बिल का चेक करा के आ गए, खाना भी खा लिए, सारे कहानी आप सबको बताएं। लेकिन आज कर्मा है तो ऐसा <laughs> नहीं होना चाहिए, लेकिन पूरे दिन जो बारिश हो रही है से हो रही है, लगातार हो रही है। और मुझे खुशी नहीं है कि मैं हंस रहा हूँ, जो रात में हुआ वो सारे बातें मुझे महसूस है, मैं याद। और आज पूरे दिन घर को भी चेक वगैरह किया, पूरे इधर उधर जितना कपड़े बिखरे हुए थे सारे को सहियारा भी। Charu की मम्मी रात में भी सही से नहीं सो पाई ना, क्योंकि हम हमेशा कोथ लगा रहे थे, ये भी जगी हुई थी। तो अभी जस्ट देखिए सो के उठ रही है, अभी चार बज गया लगभग। और शाम का फिर खाना वगैरह बनाना है। वैसा कुछ महसूस नहीं हुआ ना दिन भर?
हम्म, सिर्फ दर्द दे रहा है।
वो वाला हम बोले थे कि वो मलहम लगा लो वाला, तो हम लोग काफ़ी ज़्यादा पूछताछ किए दिखा दिखा के कि क्या हो सकता है, कैसा हो सकता है, मतलब ऐसा क्यों हुआ। तो काफ़ी लोगों ने बोला कि चूहा वगैरह भी इस तरह से काट सकता है, और एक छुछुंदर नाम करके चूहा होता है जिसका पतला मुंह होता है, वो भी इस तरह का हरकत करता है। आदमी का शरीर कुछ भी जगह का हो, अंगूठा हो या कहीं भी अगर मिल जाए नाक, तो नाक को भी नहीं छोड़ेगा, ऐसा बोल रहे थे लोग। तो हम लोग काफ़ी ज़्यादा हंसे भी फैले हुआ, लेकिन वैसा कुछ सिम्टम्स नहीं दिखा मुझे अभी तक, तो कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इस तरह से कट जो लगाया है ना, ये वाला, ये वाला, तो देखिए यहाँ पे खून भी इस इनका ना इस टाइप से है कि उधर पूरा खोखला है, है ना, खोखला के जैसा। तो यहाँ से जो खून निकला सो वहाँ लगभग मेरा हिसाब से लगता है कि एक इंजेक्शन खून निकल चुका होगा। पूरा दबा दिया था अंदर तक, तो हमने थोड़ा थोड़ा ऐसे कर करके उस टाइम और मतलब बोले पानी से धो लीजिए, बस यही सब काम करके सुला दिए थे। अब मतलब सो भी गए और हम देखते रहे पूरे रात की कुछ ऐसा नहीं। और क्या बोले, अंदाजी ले भी जाना सही नहीं होगा, अगर वैसा कुछ लगता हम पूरा गौर कर रहे थे पूरे रात तो ले जाते ना।
हम्म।
और चारू अभी के टाइम पे फिर खाना खा रही है। चारू से मिलाना तो बनता है, चारू से ज़रूर मिलाएंगे। और मम्मी और बाबू इधर बैठे हुए हैं, कहाँ जाएंगे पूरे दिन आज चिड़िया के जैसा घर पे ही है। मम्मी भी यहाँ है और बाबू भी खाना खा के यहाँ। तो मम्मी को पूरे रात में हम नहीं बताएं, मम्मी ये साइड में सोती है तो मम्मी भी थोड़ा डर जाएगी ऐसा बोल के रात में नहीं बताए। फिर इनको साढ़े चार बजे हम जब बोले कि अब चलते हैं थोड़ा सा आराम करने, उस टाइम बताए थे। ऐसा पता नहीं क्या क्या होता ही रहता है हमारे साथ, जो भी हो ऊपर वाला का मर्जी, सही हो गलत हो उनका ही सारा कुछ देन है, जो भी कर सकते हैं, हम लोग के हाथ में कुछ नहीं होता है, है ना। तो मम्मी लोग अभी बैठे हुए हैं आराम से, और karma का दिन है लेकिन फिर भी इस टाइप से मौसम सही नहीं लग रहा है। तो चलिए आज का ब्लॉग हम इतना ही रखते हैं। Charu की मम्मी को जो भी हुआ, Charu की मम्मी के साथ में जीवन दान मिला, हम बोल बम गए थे उस टाइम भी इस टाइप का हुआ था, जो कि बड़ा वाला घुसा था, है ना, हीरो होंडा सांप बोलते हैं, क्या बोलते हैं आप लोग, धामन सांप। तो उससे तो कुछ नहीं होता है, और मुझे वो डसा भी है उससे कुछ नहीं होता है। तो वो वाला लगातार आ जाता है चूहा की वजह से, हम लोग घर में बड़ा बड़ा चूहा है ना, इसलिए हम ट्रैप भी बनाए थे। तो चलिए आज का ब्लॉग हम इतने ही रखते हैं, मिलेंगे कल के वीडियो में। अभी के लिए बाय बाय। Charu की मम्मी अभी सुरक्षित है और बारह बज गया, मतलब बारह बजे के टाइम के बाद में अभी कितना टाइम हो चुका है, चार बज गया, काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है। तो अभी तक कोई सिम्टम्स नहीं दिखा, जहाँ पे कटा है वहाँ पर थोड़ा दर्द है। ठीक है, बाय बाय। कल भी जो होता है अब कल बताएंगे आप सभी।